Hello YouTube, आज मैं बना रही हूँ Lazy Daisy Stitch with Bullion Knot इसमें आपने simple Lazy Daisy बनाना है, यह देख यह Lazy Daisy Stitch बनाया है, ऐसे, अब Lazy Daisy में हम क्या करते हैं, कि यहां से हम नीचे ले जाते हैं अब हमने, क्योंकि हमने bullion knot के साथ इसको एड़ करना है, तो 5, 6, 7 एक स्टिच डिफरेंट तरीकों से बन जाता है, इसके बहुत सारी विरेशन होती है, देखे, पहले simple Lazy Daisy की तरह से इसे लिया, जैसे chain स्टिच होती है, उसी तरह से यह यह ले लिया, उसके बाद हमने इसका, क्योंकि बुलियन नॉट के साथ करना है, तो हमने यहां से, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 7, abbiamo 3, 4, 5, 6, 7, 8 बहुत सिम्पल और स्थिलिश यह लेजी-डेजी हो गया और फिर हमने बुलियन नॉट के लिए इसे यहां तक लेके आए और फिर सेम हम उसी जगह से नकाल लेंगे ऐसे 1,2,3,4,5,6 अब यह देखें आप इसको अगर आप इससे लंबा करना जा रहे हैं तो फिर आप उसको उतने ही ज्यादा बुलियन उसके ज्यादा ले लेंगे और यहां तक इस तरह से कर लेंगे इससे लंबा करना जा रहे हैं इसको लंबा कर लेंगे यह आप इसको बड़ा करना चाहरें जरूरी नहीं होता कि आप जितना मैंने लिया है इतना ही आप लेंगे मैं जिस्ट आपको एक स्टाइल बता देती हूं आपने अगर इतना साइज लेना है तो आप इतना लेंगे और फिर बुलियन इतनी ले लेंगे अगर आप इसको बड़ा करना चाहरें इससे बड़ा कर ले और बुलियन भी बड़ी करने साथ यह आप इड़ेंट करता है और अब मैंने इसे सेंटर में इसके मैंने क्या किया है यह सिंपल फ्रेंच नॉट डाली ठीक है आप इसमें फ्रेंच नॉट बहुंगा सकते हैं आप अगर चाहें तो इसमें वैसे सिंपल स्ट्रेट स्टिक भी कर सकते हैं अगर नहीं कुछ भी करना चाहें तो वह भी आपके अपने ंपर टीरेंट करता है यह जिस्ट थोड़ा सा अच्छा मुझत है भरा-bरा सा लगता ह बीटिफुल सा लुक देता है इसलिए मैंने यह और फ्रेंच नॉट में मैंने दो दफास को लिया ठीके तो यह था हमारा आज का स्टिच होफुली आप लोगों को पसंद आया होगा प्लीज इसे फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर करें और मैंजी सब्सक्राइब करें थैंक यू